स्वागत है सभी प्रशिक्षु भाई, चाहे वो 2018 Batch के हों या फिर 2019 Batch के, सभी स्वस्थ होंगे ऐसी कामना करते हैं। और आज का जो पॉइंट है, जो चर्चा होगी, वो है कि 2018 deled Batch 2019 Batch के जो बैक पेपर एग्ज़ाम है, ठीक है। हम बात करेंगे प्रमोट प्रशिक्षुओं के लिए। PNP क्या ये जो निर्णय है प्रमोट कितना उचित रहता है और कितना अनुचित रहता है, इस पर भी हम लोग बात करेंगे। और एक उद्देश्य ये बनाना है कि प्रमोट ही हर सेमेस्टर के प्रशिक्षु भाइयों के लिए, थर्ड सेमेस्टर के प्रशिक्षु भाइयों के लिए प्रमोट ही एक मेन रास्ता नहीं है न्याय का PNP के द्वारा। देखिए, प्रमोट वो प्रशिक्षु भाई होंगे जो सेकंड सेमेस्टर में जिनका बैक नहीं लगा हो वही होंगे। करीब छिहत्तर हज़ार से ज़्यादा प्रशिक्षु भाई हैं जिनका बैक लगा हुआ है सेकंड सेमेस्टर में। इस वजह से उनका फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट भी लटका हुआ है और पूरे 2019 Batch वाले प्रशिक्षु भाइयों का फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट अभी तक अपलोड नहीं हो पाया है। देखिए, बैक पेपर आपके लिए क्यों महत्वपूर्ण है? देखिए, 2019 Batch के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है फर्स्ट सेमेस्टर का जिन पूरा सेमेस्टर का एग्ज़ाम, क्योंकि अगर उनका बैक जो लगा है उन्हें थर्ड सेमेस्टर में भी प्रमोट नहीं किया गया है, तो उन्हें प्रयास करना होगा कि उनके बैक पेपर सारे सारे कराए जाएं जल्द से जल्द, वरना आपका थर्ड सेमेस्टर भी, भी नहीं हो पाएगा और फर्स्ट सेमेस्टर भी नहीं हो पाएगा। आप सीधे जाकर फोर्थ सेमेस्टर दोगे, फिर बाद में फर्स्ट और थर्ड दोनों सेमेस्टर आपको देने पड़ेंगे। इसीलिए ऐसी संभावना ये बन रही है कि जुलाई में कोरोना वायरस से संक्रमण काफ़ी ज़्यादा रहेगा, उसके बाद धीरे धीरे जून में ये कम होता दिखेगा, ऐसा वैज्ञानिकों का मानना है। ठीक है, तो ये वो समय रहेगा जून का, चाहे आप आखिरी का टाइम ले लो या फिर जुलाई का शुरुआती समय। आपको पूरी कोशिश करनी होगी, चाहे वो 2018 Batch के प्रशिक्षु भाई हों जिनकी बैक लगी हो किसी न किसी सेमेस्टर में, उनके चार सेमेस्टर होते हैं, चारों में किसी न किसी सेमेस्टर में, उन्हें पूरी कोशिश करनी होगी कि वो 2019 वाले Batch वाले प्रशिक्षुओं के साथ आकर PNP पर दबाव डालें। प्रमोट वाले प्रशिक्षु के अलग होते हैं, ठीक है, क्योंकि उनको प्रमोट किया ही जाएगा, ठीक है, उनको छोड़कर बाकी बैक वाला है वो सारा एग्ज़ाम वो कराएं, ठीक है। फिर अगस्त सितंबर में 2019 Batch का फोर्थ सेमेस्टर का एग्ज़ाम होना है, तो वो भी कंडक्ट कराया जाए जल्द से जल्द, जल्द से जल्द उसका रिजल्ट दिया जाए, जिससे हमारे प्रशिक्षु भाई जो हैं 2019 Batch के और जिनका बैक भी लगा है वो भी आकर सम्मिलित हो सकें supertet के एग्ज़ाम में। अब एक बात ये उठती है कि क्या वो यूपी टेट के लिए मान्य होंगे 2019 Batch के। तो मैं एक आपसे बात कहना चाहता हूँ, डीएलएड अगर आप कर रहे हैं, चार सेमेस्टर होते हैं, दो सेमेस्टर का एग्ज़ाम आप देख चुके हैं, ठीक है, दो साल हो चु दो सेमेस्टर हो चुके हैं, यानी कि दो साल का एक साल आपका कंप्लीट हो चुका है, सेकंड सेमेस्टर का रिजल्ट आ गया है, चाहे आपका बैक ही क्यों ना हो, आप यूपी टेट के लिए मान्य होंगे, ठीक है। और एक चीज़ ये है, आपको सबको एक साथ आना पड़ेगा, PNP पर दबाव बनाना पड़ेगा, जिससे वो आपका बैक पेपर कंडक्ट करा सके, का एग्ज़ाम कंडक्ट करा सकें करा सके, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा प्रशिक्षु भाई मेहनत करके सफलता हासिल करें और आगे अपने एग्ज़ाम की तैयारी कर सकें। काफ़ी मानसिक दबाव है, कई लोग कमेंट दे रहे हैं, मैं कमेंट आपको सारे कमेंट पढ़कर आपको सुनाऊंगा। देखिए, कमेंट आप कर रहे हैं, आप पर बहुत मानसिक दबाव है, आपने पेपर अच्छा किया लेकिन आप काफ़ी अच्छे तरीके से चेक नहीं हुई, ये भी एक मुद्दा है। और PNP पर जब आप दबाव बना पाएंगे, स्क्रूटनी का देखिए, स्क्रूटनी से अच्छा है कि अगर आपको बैक पेपर देने को मिल रहा है पूरा पूरा, तो आप उसको दीजिए, उसमें आप बिल्कुल कंफर्म, वो ज़्यादा ठीक रहेगा। जो गलती आपकी पिछले पेपर में ही हुई है वो आगे ना हो सके और आप पास हो जाए। ये पूरा आपको प्रोग्राम प्लान पूरा बनाकर चलना पड़ेगा। और एक बात और है, काफ़ी प्रशिक्षु भाई कह रहे थे, कमेंट किया कि पेपर जल्द से जल्द हो, तो जल्द से जल्द आप ही लोग कंडक्ट करवा सकते हैं। आप जब तक प्रेशर नहीं बनाएंगे, दबाव नहीं बनाएंगे, तब तक PNP को कुछ नहीं फ़र्क पड़ता है, क्योंकि 2020 में उसका एडमिशन नहीं हुआ है डीएलएड में, 2021 वाला आधार में लटका हुआ है, तो आप ही से वो लाभ पूरा उठाएगा कि ज़्यादा से ज़्यादा बैक करो प्रशिक्षु भाई प्रशिक्षुओं को, अटके रहेंगे उसी में, उसी सेमेस्टर में। तीन बार से ज़्यादा अगर बैक लगा तो पूरा पूरा सेमेस्टर देना पड़ेगा। कई प्रशिक्षु भाइयों के सामने ये स्थिति भी बन गई है कि दो बार से ज़्यादा उनका बैक लग चुका है, तीसरी बार वो पेपर दे रहे हैं, उनके लिए मानसिक दबाव बना हुआ है कि अगर वो इस बार भी अगर लटक जाते हैं, बैक लग जाता है, तो अगली बार पूरा पूरा सेमेस्टर मुझे उन्हें उनको देना पड़ेगा। तो इस वजह से आपको पूरी शिद्दत से, पूरी अच्छे तरीके से आपको एग्ज़ाम देना है और कोशिश करिए बैक पेपर आपको करा लें तो बहुत अच्छा रहेगा। बैक पेपर में आप पूरा पूरा पेपर हल करते हो। स्क्रूटनी का, अभी स्क्रूटनी का फर्स्ट सेमेस्टर का रिजल्ट नहीं दिया है इन्होंने, सेकंड का नहीं दिया, थर्ड का नहीं दिया, फोर्थ का भी नहीं दिया है। ये किस तरह से स्क्रूटनी का कॉपी चेक कर रहे हैं या फिर नहीं चेक कर रहे हैं कि अभी तक चारों सेमेस्टर के स्क्रूटनी का रिजल्ट भी नहीं दे पाए हैं और अभी जो रिजल्ट निकला है उसका स्क्रूटनी का फॉर्म भी नहीं आप शुरू कर पाए हो। किस तरह से आप काम कर रहे हो ये कुछ नहीं पता चल रहा है। बच्चे अगर कोर्ट में जाते हैं उसका मामला लटका हुआ है, लटका देंगे आप, तो काफ़ी समस्याएं हैं जिनका निवारण PNP को करना चाहिए। प्रशिक्षु भाइयों के पर मानसिक दबाव काफ़ी ज़्यादा है, उसको ध्यान में रखकर काम करना चाहिए। और आपकी क्या राय है आप कमेंट के माध्यम से बताते रहते हैं और मैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करता हूँ आपकी कमेंट की रिप्लाई कर सकूँ और करता भी हूँ। आपने चैनल को सब्सक्राइब भी किया है, आप जुड़े भी हैं, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और आप लगातार प्रयासरत हैं, संघर्षशील हैं, ये हम जानते हैं। शायद PNP को भी ये बात बताने की ज़रूरत है, जिससे वो आपके किसी भी सेमेस्टर के एग्ज़ाम को कंडक्ट करा सके, चाहे वो बैक वाला हो या फिर पूरा पूरा सेमेस्टर एग्ज़ाम हो। ठीक है दोस्तों, आपकी क्या राय है ज़रूर कमेंट के माध्यम से बताइएगा, और कोशिश करूँगा आप सबके कमेंट एक बार एक वीडियो में पढ़कर बता सकूँ। और आपके नाम के साथ देखिए, दिक्कत तो काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन उसका समाधान हमें ही करना है और हमारे ही द्वारा ही होगा। जय हिंद।